Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
नमस्कार, प्रभात खबर में आपका स्वागत है। बिहार में सियासी बयानबाजी एक बार फिर तेज हो गई है। सत्तारूढ़ एनडीए गठबंधन पर राजद के नेता लगातार हमला कर रहे हैं। इसी बीच राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने अपने नेताओं और कार्यकर्ताओं को अनुशासन का पाठ पढ़ाया है। इन सब मामलों पर आज हमने बात की विकासशील इंसान पार्टी और पशु एवं मत्स्य संसाधन मंत्री मुकेश सहनी से। यहाँ देखिए एक्सक्लूसिव इंटरव्यू।
नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव है, वो भविष्यवाणी कर रहे हैं कुछ दिनों से कि सरकार गिर जाएगी।
उनको भविष्यवाणी करने दीजिए। आज के दौर में दुनिया में भविष्यवाणी करने से काम नहीं होता है, काम करने से काम होता है, ठीक है। वो भविष्यवाणी करते रहे, दिल्ली, बेंगलोर और बिहार से बाहर घूमते रहे, उनको इस चीज़ का शुभकामना देते हैं। और बिहार में हम लोग काम करने का मौका मिला है, बिहार के बारह करोड़ जनता ने काम करने का मौका दिया और हम लोग काम कर रहे हैं। वो तो भविष्यवाणी ये भी कर रहे थे कि उनका सरकार बन रहा है, ठीक है, और ये आज से नहीं कर रहा, दो हज़ार पाँच से कर रहा है, लेकिन दो हज़ार पाँच से वो अता पता में नहीं है, ठीक है। उनके पिताजी भी भविष्यवाणी करते थे कि हमारी सरकार बनाएंगे, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के विकास के साथ बिहार है और मजबूती से हम लोग एनडीए का अटूट है। और ये सरकार जब तक जनता दो हज़ार पच्चीस तक के लिए चुना है तब तक ये निश्चित तौर पे सरकार आ, अपने विचार को, अपने कामों को लेके जनता के बीच में पहुंचेंगे और काम हम लोग करेंगे और इतना अच्छा काम करेंगे कि दो हज़ार पच्चीस के बाद भी ये एनडीए की सरकार पुनः रिपीट हो।
विपक्ष सर घोटाले का आरोप लगा रहा है आप लोगों को। तेजस्वी यादव का भी कल बयान आया।
विपक्ष में है तो विपक्ष वाला काम कर रहे हैं, वो जो करना चाहिए वो नहीं कर रहे हैं। बेवजह से चीज़ें को इशू बनाते हैं, उनके ऊपर खुद करप्शन का चार्जेस लगा, उनके खुद पार्टी के लोगों ने बोला कि पाँच करोड़ रुपया लेके टिकट नहीं दिया, इसको उन्होंने मतलब साइलेंट करने के लिए बेवजह से कुछ भी बयान जारी कर देना। आज बिहार में जो भी सरकारी काम होता है, ठेका हो या कोई भी चीज़ें हो, एक प्रक्रिया से होता है, ये कोई यूं ही नहीं ले लेगा। और प्रक्रिया लेके लोग अपना काम कर रहा है तो इसको लिए कोई रोक नहीं सकता। कोई नेता का बेटा अगर कोई पाँच लाख दस लाख रुपए का अगर कोई टेंडर का काम करता है पचास लाख का, तो उसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है। ये संविधान में सबका अधिकार है। तो मुझे नहीं लगता कि सब चीज़ इस तरीके से बढ़ा चढ़ा के झूठे बयानबाजी करके गलत चीज़ें को लोगों के बीच में लाना, मुझे लगता है कि इतना छोटा नेता नहीं है तेजस्वी प्रसाद यादव। बिहार का विपक्षी मुख्य विपक्षी पार्टी है, तो उनको सोच समझ के स्टेटमेंट देना चाहिए, हल्की बात नहीं करना चाहिए।
एक आखिरी सवाल सर, लालू यादव एक दो दिन से पार्टी के कार्यकर्ताओं को, राजद के नेताओं को अनुशासन का पाठ पढ़ा रहे हैं, लेकिन तेज प्रताप यादव है जो राजद प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के खिलाफ वो जो मोर्चा खोले हुए हैं, सीनियर लीडर हैं और तेज प्रताप मान ही नहीं रहे हैं, कैसे आप इसको देखते हैं? घर में ही अनुशासन नहीं रहा राजद का।
मैं आदरणीय श्री लालू प्रसाद जी से एक ही रिक्वेस्ट करूंगा हाथ जोड़ के कि सबसे पहले अपने बड़े बेटा और छोटे बेटा को अनुशासन में रहना सिखा दे, और जिससे जो लोग अनुशासन में रहे हो जाएंगे उससे मुझे लगता है कि उन लोगों का भला होगा।
लालू यादव।
Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।